हेलो सुडेंट्स आरज हम नएया टॉपिक रहेंगे, हुमन जनाटिक्स, बिस्षी फ़स्ट यॉर का टॉपिक है, उसके अंदर एक अटॉपिक है, हुमन जनाटिक्स, हम देखते हैं क्या क्या है, फ्रस्ट वन इस था हुमन केरियोटाइपि, आप चेनल को सबस्क्राइब कर ले जिसनी नहीं किया है। वन बाइवन जेनेटिक्स के टोपिक सभी ऑविलेबल करवाई जा रहे हैं इसके अंदर। किसी को कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है। करियो टैपिंग क्या होता है? Karyotyping is a laboratory process which allows your doctors to examine your set of chromosomes हम नौर्बा में अगर बात करते है करियो टैपिंग होती ही क्या है Karyotyping में जो हमारे chromosomes होते हैं chromosomes की structures को examine किया जाता है कि actual में वो chromosomes किस typing की है करियो टैपिंग क्या है Karyotyp also refers to the actual collection of chromosomes being examined कैसे exam, उनको chromosomes को examine करने के process को ही करियर टैपिंग बोला जाता है एक्जामिन क्रोमोसोम से ये पता चलता है कि आपके क्रोमोसोम में क्या abnormalities हैं क्या structural problems हैं क्रोमोसोम के लिए और उसके वज़े से आपको क्या problem है आपकी body में जो problems है वो इस वज़े और उसके तो नहीं है तो इस तरीके से क्या हुनको study किया जाता है क्रोमोसोम्स आर इन दा almost every cell of your body हमारी हर सेल के पास सिंप्रोमोसोम्स होते हैं और नियरली इक्वल होते हैं जम सेल में कैमिट सेल को छोड़के सभी सोमेटिक सेल के पास 23 पेर ओफ क्रोमोसोम्स होते हैं ऐसा नहीं है कि एक सेल के पास अलग पेर है दूसरी सेल के पास अलग पेर है हर सेल के पास इकुल क्रोमसों होते हैं ने हैं संद्ध जो हमारा क्रोममसों का स्ट्ट्चर Structure होता है जो हमें हमारे पेरेंट से मिला होता है सब को पता है जो kromosomes होते हैं वो DNA से मिलके बनते हैं, तो उसके अंदर जो material होता है, that is known as the genetic material, DNA is the genetic material of that body, और kromosomes किसे मिलके बनते हैं, DNA से, DNA की packaging होके ही kromosomes से structure बनती है, जब एक cell divide करती है, it needs to pass on a complete set of genetic instructions to each new cell, it forms, एक cell से जब नई cells बनती हैं, जब उन्हें mitosis पड़ाया है, उसके अंदर इंचक्ली क्या होता है, कि जो genetic instructions के लिए DNA जो होता है, वो equal pass होता है, अगर हम mitosis की बात करती है, When a cell is not in the process of division, जब वो cell division के process में नहीं होती है, कि इन दा process of meiosis and the mitosis नहीं है, तो kromosomes क्या होते हैं, arrange होते हैं, in a spread out and unorganized way, उसके time period में क्या होते हैं, वो एक वे में present नहीं होते हैं, unorganized होते हैं, cell के अंदर present होते हैं, सिफ metaphase जो stage होती हैं, उसके अंदर kromosomes क्या होते हैं एक linear stage में आते हैं, जहां हमको study कर पाते हैं, during division kromosomes in these new cells line up in a pair, यह जब हमने mitosis पड़ा था, तब देखा था कि mitosis के अंदर metaphase stage के अंदर क्या है, उस cell के kromosomes की study के रिए अच्छी stage माने जाती है, क्योंकि उस time period के अंदर kromosomes क्या होते हैं, एक line पे stage पे इकठा होते हैं और equatorial plates जिसको हम बोलते हैं, वहाँ पर वो present होते हैं, can you type in test examing these dividing cells, क्यों, can you type dividing cells का यह क्यों होता है, क्योंकि kromosomes उस durations में क्या है, line up होते हैं, इसलिए, the pair of chromosomes are arranged by their size and the appearance, उस durations के अंदर, dividing cell के अंदर, जो kromosomes होते हैं, वो arrange होते हैं, और simply appearance उनकी show होते हैं, This helps your doctor easily determine if any chromosomes are missing or damaged, उस duration में, doctor examine कर सकता है, कि chromosomes present है, missing है, damaged है, क्या problem है, उस duration, इसलिए क्या होती है, karyotyping है, dividing cells की ही की जाती है, वाई देस्टेश्ट ऩुज्फल वाई कर्योटापिज हमने क्यों कऱवानी है फिले बताया कि हमने क्रॉमोसोम की जो अपनौर्मलेटीज है उसके लिए करवानी कैज देए। number of chromosomes incorrectly arranged of chromosomes और mark formed chromosomes can also be sign of a genetic condition chromosome का number कम है ज्यादा है incorrectly arrangement है उनका malfound की उसमें structures damage है structures difference है वो अगर conditions present है तो वो उसके करियोटाइपिंग में हम उसको अच्छे से study कर पाते हैं इसलिए करियोटाइपिंग जरूरी है genetic conditions vary greatly but to exam pulse जैसे down syndrome है turner syndrome है उस duration चाहिए ये chromosomes की abnormalities के syndrome है तो उनको study करने के लिए chromosomes की structure को study करना पड़ता है करियोटाइपिंग कैन बी यूज़्ट डिटेक्ट अवरेटी ऑफ जेनेटिक डिसॉर्डर्स जैसे for example a woman who has premature ovarian failure may be have a chromosomal defect that करियोटाइपिंग सब्सक्राइपिंग के पास जो ovarian failure हो रहा है pregnancy वो conceive नहीं कर पा रही है उस case के अंदर उसके chromosomes उसको defected मिल सकते हैं तो वो किससे पता चल जाएगा करियोटाइपिंग से the test is also useful for the identifying the philadelphia chromosomes extra chromosome जोग होता है उसके लिए having these chromosomes can sign chronic myelogenous leukemia एक टाइप का cancer होता है वो उस चीज़ को कि एकर philadelphia chromosome है उसके अदर structure change होता है philadelphia के अंदर तो वो इस cancer के लिए क्या है cancer causing conditions है babies can be karyotype tested before they are upon to diagnose genetic abnormalities that indicate serious birth defect such as the clean fender syndrome अगर बर्थ से पहले करवाई जाती है किसी भी यंग वन्स की किसी भी बेवी की तो उसमें क्या है हम क्रोमोसोम abnormalities उसकी देख पाते हैं उसको इस तरीके की कोई disease तो नहीं है या हो सकती है क्यों अगर किसी भी एक अपंग जिंदेगी से अच्छा है कि वह जिंदेगी ना क्योंकि अगर यह disease है जैसे करिंफेंटर syndrome है वो जो syndrome होते हैं वो क्या है हमारे बहुत disease बहुत क्या होती है जैसे नहीं होती है तो इसलिए क्या होती है वो इसको पहले से डिटक्ट करने के लिए करियो टैपिंग करवाई जाती है क्लिंद फेंटर syndrome a boy is born with an extra chromosome क्लिंद फेंटर syndrome मैं आपको आगे बताऊंगे क्या होते है एक्सट क्रोमोसोम होता है एक्स प्रोमोसोम जिसकी वशेसे वोई defect है ऊसके दर हो गोज होता है सेंपल आफ सैंस की ना है कहा कर जासा क्लैक्ट कर जा सकता रहाए ब्लरत से या अम्यूटिक फ्लूर्त अगर कोई भी यंग वन्स है न्यूबोन बेबी के लिए क्या अम्योटिक फ्लूड से करिया जा सकता है या फिर प्लेसेंटा से जो मदल की बोड़े के साथ अटेच्ट होता है तब इसमोट में अगर्ण है और आपनूड करें तो किस तरीके से कहा रहेंगे ब्लड से करेंगे से कवाइब्सेह टार से करेंगे त्लोग से ब्लड ननुखै कर्वाजूपरस सैंपलिंस वह चाजयों यहां n किया एड़ दावज़ क्लचर मेडिया के अंदर या गरके यह अदर करके क्लचर किया जाता है कब एड़ ट्वनटी सेल्स इसे सवरी सेवन डिवाइडिंग सेज्ट में आ जाती है कल्चर करने का मतलब है कि एक से ज्यादा सेल्स वहाँ पर formation होती है और एक से ज्यादा सेल्स हमेशा dividing conditions के बाद ही होती है अब उसके बाद क्या करेंगे वहाँ पर आप colchicine add कर देंगे and the hypotonic cell line colchicine का काम क्या होता है कि जो cell होती है वो cell उसी जो उनकी dividing cell stage हो उसी cell के डिवाइडिंग stage के दर arrest हो जाती है colchicine डालने के बाद कि जिस stage में है metaphage में, anaphage में, heterophage में जिस भी phase में हो उसी phase के दर क्या arrest हो जाती है and cell fixed और cell को fix किया जाता है fixing का मतलब होता है कि जिस stage में उसके उसी time duration में उसको कर दिया जाता है और fix कर दिया जाता है spread the cells उनको slide by the dropping spreading के जाता है उनको damage किया जाता है after that digest with the trypsin and the strain with the gym sustain staining होती है coloring color जो होते है इसके उपर डालने के बाद इन जो cells होती है उनके अदर एक color produce होता है जिसके उज़े से हम उनको अच्छे से कोगनाइस कर पाते है analyze metaphase spread जाद अदर के इसको देखना चाहेंगे metaphase के अंदर जहां पर number of chromosomes easily detect हो सकते हैं क्योंकि telophase में completely compact हो जाते हैं यह karyotyping उसके फिर क्या है spread होती है जो microscope में analysis के बाद सिसके दिखाया जाता है तो यह क्या है इसका process of a karyotyping present तो इसमें क्या देखना होता है microscope में इसको chromosomes को देखने के बाद क्या उसमें से justify करेंगे क्या देखेंगे अगर उसमें कोई extra chromosome है या फिर कोई missing है chromosome या chromosome का कोई portion missing है extra portion तो नहीं है कोई chromosome के पास या फिर जो portions that have been broken off of one chromosome and reattached to another तो नहीं है कि एक chromosome से कोई portion तूट गया है उसका और दूसरे chromosome के पास जैसे यहां से तूटा है यह portion और दूसरे chromosome के पास जाके क्या है अटाइच होगा एक extra होगा है यहां पर तो वो ऐसा कोई केश तो नहीं है तो वो सभी क्या एक abnormalities स्कॉस करते हैं उन्चे जो को detect कर सकते हैं वाइदा प्रोसेस ऑफ एक करियोटाइप हुमिन करियोटाइप में देखे आप कि क्रोमसॉम की स्ट्ट्चर्स धम बताते हैं जैसे spindle fiber वोते हैं वो क्या करते हैं कि जो क्रोमसॉम से हैं स्प्रेड करते हैं division करवाते हैं इसके जैसे यह देखिए metacentric जो होते हैं यहां पर सेंट्रोमियर वो कहां है बिल्कुल मिडल में हैं सेंट्रोमियर क्रूशियल सेंट्रोमियर किसके जरूरी होता है सेल की division के लिए as they give the stability to the क्रोमोसॉम क्योंकि वो क्रोमोसॉम को stability देते हैं अब सेंट्रोमियर based करता है सेंट्रोमियर कहां पर present है इसके according क्या structures of क्रोमोसॉम change होती है सेंट्रोमियर can be either localized और holocentric एकी जगार पर हो भी सकता है change भी होता है अगर वो प्रेजेंट है सेंट्रोमियर के basis पर टाइप्स के डिफ्रेंट होते हें सबमेटसेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक,pture ув.. içH,A,P.. क्रोमोसॉम ने देखा कि सेंट्रोमियर हाए स मेटसेंट्रिक में क्या है कि दोनों के दोनों एक चोटी हो एक बढ़ी है और chromosome क्या है एक तरफ ज्यादा है जो सेंट्रोमियर को एक तरफ ज्यादा है उसके वज़य से क्या हो सब Metacentric जिसमें G-Safe structure बनती है एक्रो सेंट्रिक बिल्कुल क्या है point पे है इस तरह के से और A-Centric क्या होता है chromosome के उपर सेंट्रोमियर है ही नहीं ए अपसेंट तो उसमें क्या है दोनों की दोनों जो सेंट्रोमियर के बाद जो दोनों arms है chromosome की small arms and the large arms दोनों की दोनों की दोनों क्या है अलग होती है this is the type of chromosome on the basis of the centromere locations तो यह करियो टाइपिंग से ही बता चलता है कि किस तरीके से होता है यह देखो metacentric exactly middle में है submetacentric एक point पे ज्यादा है एक पे कम है acrocentric pointed है ज्यादा इसमें बिल्कुल small arm है और heterocentric की बिल्कुल tail present पे है tailing ends पे है यह dicentric देखो दो centromere present और eccentric जिसमें है ही नहीं तो इस रिखेकी conditions क्या है on the basis of the centromere positions type of chromosomes we can study chromosomping arms की बाद हम कर रहे हैं तो किस तरीके से होती है जो small arms होती है that is denoted by the P arms P part और जो long arm होते that is denoted by the Q याद करें एक अच्छा तरीका है P पहले आता है Q बाद में आता है तो पहले बड़े चोटे आते हैं बाद में बड़े आते है तो इसलिके से हम उसको याद कर सकते हैं कि आगे जो चोटे बच्चे होते हैं वो चोटे घड़े की जाते हैं मतलब जो पहले आएंगे that is the P P पहले आता है that is the short arm structure क्यों बाद में आता है that is the long arm structure in between क्या प्रेजेंट है centromere centromere का क्या काम होता है constructed point where the two chromatids are hold together centromere दोनों arms को P and the Q arms बोथ are connected by the centromere और यह किससे मिलके बना होता है DNA की composing से compactness of the DNA that cause the chromosomes DNA molecules present होते हैं इसके अंदर क्या होते हैं stands of the DNA are found into the compact structures inside the chromosomes by protein called the histone proteins chromosome बनते किसे है DNA plus the histone protein basic proteins होते हैं basic structure होती है इनकी acidic नहीं होते हैं तो वो compact करके क्या chromosomes को formation करते हैं यह देखे human का karyotype यह chromosome number first second third fourth fifth male और female दोनों का है सबी structures एक जैसे दिखाए देंगी x and y chromosomes के पास difference x chromosome and the y chromosomes both are different there is the x and y both are present there is x sex present because of the sex of female denoted by the x sex and the marriage denoted by the x differences between the types of chromosomes तो यह human का karyotype है structures देखो इसमें के अंदर क्या है human के अंदर एक grouping किया गया है A, B, C, D, E, F, G एक से तीन जो number of chromosomes है वो largest होंगे और metacentric होंगे fourth और fifth chromosome medium size का होगा और sub metacentric होगा position भी define की गई है कि कैसा है जैसेंट्रोमियर की position six to twelve से होंगे medium और sub metacentric होंगे 13 to 15 medium होंगे, acrocentric होंगे और set chromosome भी present होगा, satellite chromosome जिसको हम बोलते है 16 to 18 medium size है, short है, metacentric और sub metacentric हो सकते हैं दोनों cases में कोई भी हो सकता है 19 to 20 short और metacentric होंगे 20 to 21 smallest होंगे, metacentric होंगे अगर Y chromosome है तो वहाँ पर क्या है? Y chromosome की types का present होगा इसके साथ क्या है? Y chromosome भी इसके अंदर adjust किया जाता है तो इस तरीके से क्या है? यह fixing है कि इस तरीके के ही chromosome present होने चाहिए human के अंदर अगर change है तो कोई ना कोई abnormalities उसके अंदर present अब है कि chromosome के अंदर हम चेक कैसे करेंगे bending technique होती है जिसको हम chromosome bending technique बोलते है यहां पर क्या आगा हम उने specific कहा कि chromosome के bends को प्रोवाइड करवाना है हमें तो वो cell की space ही होनी चाहिए meiosis swell the cells in the hypotonic solutions and spread the chromosome उस cell को किसी भी hypotonic solution के अंदर डाल दीजिए जिसकी वजह से उसके अंदर swelling हो जाएगी hypotonic solution यह आप लोगोंने स्वेडिय को से जाएगी बाहर के solution के पास क्या होते है कि उसमें water की component water जादा होता है means solution solvent जादा होता है और cell के अंदर कम होता है तुस जो cell जिस फरीके से अगर हम बात करते हैं यह cell है इसके अंदर water का component कम है और बाहर का environment है जिसके अंदर उसको डाला है that is the hypotonic solutions उसके अंदर वाटर ज्यादा है तो वाटर क्या करेगा इस बाहर वाले इंवार्मेंट से अंदर जाएगा तो सेल क्या कर जाएगी स्वेल कर जाएगी इसलिए और वहां पर क्या होगी जो क्रोमोसम से मों स्प्रैड हो जाएगी स्विच सेल मेटाफिज वन दा मिक्सिंग डांट दा विद आ ऐसे कॉल चैं़ का टाइम मैंने आपको कहा कि वह उसको एक। कि यह थैन के यह यह था कि जो से स्टिल फाइबर बार ने देती तो वह क्या है इस लिए गया तो पुल्चिसीं के बात क्या हो जाती है क्रोमोसों स्टडी स्टेज होती है वो and then prepare them for specific bending techniques अब उनको specific bending techniques के लिए prepare किया जाता है ये bending अलग-अलग होती हैं बताएंगे हम इसके अंदर क्या होता है as persons discovered that the stain, quarkrine, quankrine, mustard, show light and dark bands along the chromosomes जब उन्होंने stain ये लिया quankrine, तो bands कैसे मिले एक dark band था, एक light band था एक dark था, एक light band था इस तरीके के bending क्या है पेजेंड इस bending techniques allow the most accurate identification of 22 autosomes and X and Y chromosomes जिसकी वज़े से हम सभी chromosomes को differentiate कर पाए 22 autosomes को अलग से differentiate कर पाए और X and Y chromosome को अलग से differentiate कर पाए इस technique also could identify abnormalities missing chromosomes and extra chromosome in a cell और इस cell को क्या बोलते है Q bending क्योंकि हमने यूज क्या किया है इसके अंदर quankrine quankrine अगर हम यूज करते है तो उसे bending techniques को बूला जाता है Q bending types of bending different है ये देखते हैं मैं देखते हैं first की bend होता क्या है ये bending है जैसे light band है dark band है ये P and Q हमने बता दिया था P is the short arm Q is the long arm of the chromosomes telomere that is the tail part of the chromosome is the telomere centromere is the central part where is the centromere where is the P small arm and the large arm of the chromosome is jointed तो ये क्या है इसका part तो ये small bend ये bend होता क्या है Paris conference in the 1971 defined a bend as a part of chromosome which is clearly distinguishable from its adjacent segment by appearing darker or lighter with various bending techniques क्या बतायोंने कि ये bend से क्या है portion of chromosome है दूसरे portion of chromosome से अलग दिखाई देता है किस वज़े से या तो ये light है या ये dark है इस वज़े से किस वज़े से होगा ये light ये dark कोई भी stain जो हुमने यूज़ किया है उस staining process की बचस तो ये होता है bend आप bending techniques हम देखते हैं क्यों bending होती है G bending होती है N bending होती है C bending होती है और एक अलगतर है कि bending और भी होती है आगे दी बताएंगे क्यों bending में क्या है क्या है G bending के अंदर जिंसा यूज़ किया गया है N के अंदर NOR यूज़ के होता है C के अंदर Central American होता है ये एक जिसने discover किये थे वो बताया गया है क्यों bending है cash persons ने यूज़ की थी at all का मतलब होता है कि उसके साथ और भी उसके साथी थे जिंसा बेंडिंग को 1971 के अंदर SMAR ने यूज़ की थी दिस्कवर किया था NOR को 1973 के अंदर मस्तुवाई और ससाकी ने यूज़ किया था डिस्कवर किया था 78 के अंदर लिंडेन एंड था लुसर सी सेंट्रोमिर या सोई C bending है जो उसको डिस्कवर किया था उसको ड्वैल्प किया था यह देखो क्रोमोसोम बेंडिंग Q bending, G bending एंड C bending क्या है डिफरेंस देखते हैं Q bending, क्रोमोसोम स्टेंड वीदा फ्लॉरिसेंट डाई सच ऐस था प्लॉरिसेंट डाई क्या होते हैं जिसके उपर जब लाइट डलती है फ्लॉरिसेंट लाइट जब डलती है तो उसकी वज़े से एक क्लर प्रोडूस होता है एक साइनिंग प्रोडूस होती है उसको हम बोलते हैं फ्लॉरिसेंट G bending के अंदर क्या यूज होगा जिमसा बेंडिंग जिमसा बेंडिंग कैसे एक जिमसा स्टे यूज है जिमसा बेंडिंग क्रोमोसोन को ट्रीपसीन से डाईजेष्ट करवाया जाता है डिपसीन की वज़े से जो उसके उपर प्रोडेज होते हैं lists एक बेंडिंग का एक स्पपेसिफिक लोकेशन होता है कि वह वहींपर काम करता है Hemine Acid जैसे वहां पर प्रेजेंट होते हैं, discrimin को भी तोड़ता है उसके बादुछ क्या है जी जो by Native Skin सतेयन के साथ हूं मिक्सिंग कर दिया जाता है जिसको से जाता है इसके बाद उसके ऊपर किया है जिमसा स्टेन डाला जाता है जैसे क्रोमोसोम को क्रिपजिंस करवाना उसके बाद डिका ए दे देटी जी बंडंडंग में क्या करना जीमसाबंडीं के आंदर हमने पहले क्रोमोसोम को प्रिक्सें से डेजस्ट करवाना उसके बाद जीमसाइब कर डाला है पपाँबलड लिटो करेंगे उस Зап만 morals चेंदा जिंस तेन गे उसका हम ने खाला Сटीएम सभ खेटिक्स जो क्रोमोसोम के उपर वो study करेंगे advantage क्या है इसकी used in the identification of the bands रिचींद the surfer content जहां पर surfer molecules ज्यादा होंगे वो उन bands को ज्यादा से अच्छे से दिखाएगा used in the identification of chromosome and abnormalities chromosome के अंदर जो abnormalities हैं उनको अच्छे से दिखाता है gene की mapping अगर हमने करने के genes इसकी तरीके से प्रेज़ेंटर chromosome के उपर क्या sequencing है उसकी वो उसको दिखाता है disadvantage क्या है कि इसको plants के अंदर use नहीं कर सकते हैं chromosome to plants के अंदर भी present होते हैं abnormalities को वहां भी होती है तो हम जिमसा bending को या फिर G bending को वहां पर use नहीं कर सकते हैं क्यों bending simple है versatile है बहुत ज़्यादा usable है use where the G bend is not accepted जिमसा काम नहीं करती महाँ पर Q bending technique को use क्या जाता है used in the study of the chromosome heteromorphism दूसरे chromosome से different किस तरीके से है morphology different किस तरीके से है वो सब सिज़े study करने के लिए Q bending को use क्या जाता है disadvantage क्या है tendency to fade during the examination fluorescent dye है उसके दर fading हो सकता है photo degradation light की वज़े से degradation damage हो सकता है chromophore जो chromophore उसके दर use क्या जाता है light producing chemicals जो use क्या जाता है अब जब light of a particular wavelength due to the chemical bond between the dye and the light इस chromophore के बीच में particular wavelength है जो light की उसी की bonding से होगी उसको अब जोब भी कर लेता है और उसकी वज़े से bending techniques भी थोड़ी सी diffuse होती है थोड़ी से differentiate होती है UV light देखता है chemical bonds UV damage कर सकती है chromosome की abnormalities में UV lights जोगर वह भी role play कर सकती है हो सकता है जो abnormalities इसके दर दिखाई गई है कि बैंडिंग के बाद वह जरूरी नहीं कि उस organism के अंदर हो सकता है UV light की वज़े से हो तो यह disadvantage है chromosome banding में आपको लगले बताते है क्यों banding है क्यों बैंडिंग है किस को सबसे जादे यूज़ करता है क्यों हमने specific कहा AT-rich जो DNA है पारट है जो chromosome के अंदर क्योंकि chromosome कि से बना है DNA से DNA के अंदर क्या है Purine and Pyramidians के बेसिज है जो nucleotide base pair वो क्या है present है वो nucleotide base pair जहां पर AT-rich है वहां पर क्या है सबसे ज़्यादा Q-banding उसको affect करेगा क्या है कैसे करेगा UV lights के अंदर distinct fluorescent dye है जो fluorescence band के अंदर G-banding के अंदर कहां पर करता है यह भी repetitive AT-rich DNA जो होता chromosome arms के पास वहां पर सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है उसी को produce करेगा distinct band pattern अलग-लग दिखाए देंगे same as the Q-banding pattern except single additional band near the center of the chromosome 1 and 16 1 और 16 के पास है अगर हमें same बात करते है Q-banding भी करवाई है और G-banding भी करवाई है Q-banding में nearly same चीज़े होती है सिरफ 1 to 16 1 और 16 जो chromosome है उसके पास additional band दिखाए देता है यह difference है R-banding यह difference करता है कि कैसी tackling से है C-banding भी different करता है chromosome कैसे होंगे GC reach होंगे R-banding के अदर क्या होंगे DNA का वह part सबसे ज़्यादा दिखाए जाएगा जहां पर GC की bonding है क्योंकि यहां पर तोनों के इसके दर क्या दिखाए 80 की bonding जाता दिखाए यहां पर guanine cytosine की reverse banding pattern of that observed with the Q and the G bending exactly opposite है क्योंकि 80 reach को दिखाए जा रहा था GC reach को दिखाए जा रहा है क्योंकि 4 तरीके के यूज़ के जाते है adenine thymine and guanine cytosine uracil तो RNA के अंदर यूज होता है क्योंकि वहां different same ending के अंदर क्या होता है centromere region of each chromosome and distinct portion of the y chromosome centromere region कैसा होता है y chromosome का distal portion जो होता है वो कैसा है और 80 reach region अब इसमें क्या होगा largest bands जो होते है usually chromosome 1,9,16 and the y pit and chromosome 7,10 and the 15 have the medium sized bands size of the c band highly variable from person to person यह difference होता है 80 reach कितने regions है यह variations dna कि और dna fingerprinting में यह difference होता है 80 reach किसमें जाता है GC के bending कैसी है वो सब जी bending क्या है different होती है अगर हम इसमें क्योटाइपिंग कर लिया है उसमें abnormalities कैसी तरीके से आए abnormalities में दो तरीके के abnormalities है यह तो autosomes की है क्या फिर sex chromosome की है abnormalities में आगर हम बात कर रहे है autosomal की तो autosomes में किस तरीके से आते है एक होता है autoploidy एक होती है कर एक एक प्लाइडी होती है क्या है कि जो number of chromosomes है वो change होते है इसमें जैसे one change होगा two change होगा इस तरीके से इसमें बात करते हैं तो फस्ट क्या है डाउन syndrome में क्या होगा trisomy of the 21 chromosome 21 chromosome के अंदर एक portion homologous pair का एक होन मिलेगा trisomy homologous में double set होता है वैसे हमारे पास chromosome का 2 set है लेकिन यहांपर क्या होगा 3 set है edward में trisomy किसकी है 18 chromosome की patow syndrome में trisomy 13 syndrome की turner syndrome में X chromosome extra होगा clean fender syndrome के अंदर Y chromosome extra होगा sorry X chromosome किसके अंदर extra होगा male के अंदर male का genotype है क्योंकि यहांपर Y present है तो यह क्या हिसमें X chromosome ज्यादा है triple X chromosome super females इसको हम बोलते हैं यह X chromosome ज्यादा होगे XXY यहांपर भी क्या है male के अंदर X chromosome ज्यादा है तो यह क्या है इसके अंदर disease जो होती है वो chromosome basis होती है sex chromosome में हमने बताया अगर X O एक present ही नहीं है यहांपर absent होगा है X present है न यहाँ X present है न यहाँ Y present है that is the turner syndrome XXY एक extra X chromosome हो गया that is the train fender syndrome XYY double Y syndrome क्योंकि 2 Y आगे है super male यह क्या आगया यहाँपर क्या है triple X है trisomy X syndrome super females इसको हम बोलते है super female and the super males क्योंकि अगर Y present है वहाँपर तो वो क्या है exactly male होता है इस चीज़ को define करता Y चाहए single present है तब भी वो male का ही जीनोटाइब में शो करता है तो इसमें यह कहा गया है O Y or Y Y no living human with this genotype जो चीज़े study नहीं की जाती बायो में वो चीज़े पढ़हे नहीं जाती अगर इस देखेगा कोई होगा तो ही पढ़हे जाएगा तो दी जाता abnormalities of the chromosomes on the basis of the karyotyping we can study Thank you students आपको topic करवा दिये गए हैं किसी को कोई doubt है तो आप मेरे को इसके अंदर बता सकते हैं comment box के अंदर आपको